हेलो दोस्तो आपका स्वागत है अपनी यट्यूब चैनल में तो दोस्तो आगे हूँ फिर से एक यूनिक आइडिया लेकर जो सर्दियों में आपकी स्कीन और फेस के लिए बहुत ही जायदा लाबकारी है तो दोस्तो आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किये तो का इडिया कैसे हमारी स्कीन और फेस पर काम करताएं तो बने रही गआ वीडियो मेरे साथ क्योंकि टोटल जनकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ पहले मैं बात करूंगा दोस्तो बैसलीन के बारे में यह कैसे फाइदे बंद हमारी स्कीन और फेस के लिए जैसे ही दोस्तो सरदियें सुरू होती हैं, वैसे ही basicslin की छोटी सी डीबिया खुल जाती हैं. सरद्दियों में dry skin से बातने के लिए हम बैसलियें का इस्तिमाल करती हैं, यह आम, क्रीम और लोसन के म।काबले काफी जायदा अच्छी होती है. लड़कियां तो दोस्तो इसे मेक अप प्रोडक्ट के तौर पर भी यूज़ करती है दोस्तो बैसलीन को पैट्रोलियम जैली भी कहा जाता है इसे नैचुरल बैक्स और मिनरल से त्यार किया जाता है जिससे बैसलीन को लगाने से स्किन में नमी आती है और रूखे पन से मुक्ती मिलती है ये पूरी तरह से नैचुरल है दोस्तो इसी लिए इसे लगाने से किसी प्रकार का नुक्सान नहीं होता है पर जिन लोगों की तप्चा सामली होती है उनकी स्किन काली और ओली दिखाई देने लगती है इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए वीडियो बनाया हूँ दोस्तो जिससे आप बैसलीन का सही से यूज कर सके अब दोस्तो बात करते हैं बैटनोबैट सी क्रीम की बैटनोबैट सी क्रीम दो अलग अलग दवाओं का कॉंबिनेशन है जिसमें 0.1% बीटा मैतासन बॉयलेट और 3% के लिए क्यूनॉल पाया जाता है दोस्तो बीटा मैतासन बीटा मैतासन दोस्तो कोशिकाओं के अंदर जाकर इसकीन के लिए हानिका रसाइनों को कम करता है और फेस की स्कीन को साप करता है और किलियो क्यूनॉल तब चाहिए जीवाडू एप फंगल इंफेक्शन को रोक कर इस्किन को साप करता है जिससे हमारा फेस गोरा टाइट और चमकदार दिखाई देता है अब दोस्तों बात करते हैं कैसे यूज़ करना है तो दोस्तों आपको लेना है एक बाउल या फिर अपने हाथ पर बैसलीन और बैटनूबेट सी क्रीम की बरावर मातर निकाल लेंगे इसके बाद दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें मिक्स करने के बाद अपने फेच पर दोस्तों इस तरीके से अपलाई करें जिससे क्रीम रहे ना अगर दोस्तों नैट में आप इसे यूज करते हैं तो इसका और बेहतिन रेजल्ट मिलता है दोस्तो रिजल्ट आप यहीं देख सकते हैं मैंने जिस जगा बैसलिन और बैटनोबाइट सी क्रीम को लगाया है वो जगा ज़्यादा क्लीन और चमकदार है तो दोस्तो आप इसको अपने डेली रूटीन में सामिल करें दोस्तो इसके कोई साइट इपक नहीं है आप डेली इसको यूज कर सकते हैं तो दोस्तो कैसा लगा वीडियो क्या वीडियो सच में यूजफूल है तो दोस्तो अपने बहुत सब टेलीग्राम और फेस्बुक पर जाईए लोगों को वीडियो सेयर कीजिए जिससे अगर ऐसी प्राबलम किसी को हो तो वो छुपकारा पा सके थैंकियू दोस्तो